नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। अगर आप CCSU यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहे हैं, BEd 1st year में हैं या फिर आप BEd 2nd year में हैं, तो एक ऑफिशियल अपडेट निकल के आई है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी बीएड के बच्चे जितने भी हैं उनको ये ऑफिशियल अपडेट आपको देखनी चाहिए और पता होनी चाहिए। ये जो ये ऑफिशियल जो अपडेट है ये खुद CCSU यूनिवर्सिटी की तरफ से आई है, जो कि तमाचा है उन यूट्यूबर्स के ऊपर जो अभी तक आपको गुमराह कर रहे हैं, रूमर्स फैला रहे हैं कि जो आपके 22 जून से एग्ज़ाम हैं वो आपके स्थगित हो सकते हैं। उन्होंने सिर्फ एक अमर उजाला की कटिंग देखी जो कि आपकी 4 जून की थी, उसमें ये आया था कि 22 जून से एग्ज़ाम स्थगित। उसको उन्होंने इतना ज़्यादा वायरल किया, इतना ज़्यादा फैलाया और आपके दिमाग में भी आपका कन्फ्यूज़न क्रिएट कर दिया कि आपके 22 जून से एग्ज़ाम स्थगित होंगे। उसको लेकर अब यूनिवर्सिटी ने भी ऑफिशियल नोटिस निकालना पड़ा है कि बिल्कुल भी भ्रांतियाँ ना फैलाएं। बिल्कुल ये तमाचा कह सकता हूँ मैं जो कि यूनिवर्सिटी ने उनके ऊपर मारा है, क्योंकि वो अब तक गुमराह कर रहे हैं, क्योंकि और अब जो एग्ज़ाम का टाइम है काफ़ी कम है। और मैंने शुरुआत से ही जब से वो कटिंग आई है तब से मैं ये बता रहा हूँ कि बच्चा वो जो 22 जून वाली स्थगित वाली खबर है वो आपकी मिसप्रिंट है, जो कि अमर उजाला से मिसप्रिंट हो गया था। मैंने आपको उस वीडियो में बिल्कुल साफ-साफ बताया है कि जो आपकी 22 जून वाली खबर है वो आपकी मिसप्रिंट है, क्योंकि वो आपकी 4 जून के अखबार में आई थी कि 22 जून को एग्ज़ाम स्थगित, लेकिन 5 जून के जो न्यूज़पेपर में आई है अमर उजाला के, वो आपके फिर से सही होके आई थी कि 22 जून से ही एग्ज़ाम होंगे। और मैंने आपको पूरे प्रूफ भी दिखाए थे। लेकिन लास्ट में आज यानी कि आप देख सकते हैं जो ये नोटिस है ना, ये अधिसूचना जो जारी हुई है ये आपकी कल जारी हुई थी 10/6/2022 को, ठीक है। तो ये आपकी जो ऑफिशियल नोटिस है ये खुद यूनिवर्सिटी को निकालना पड़ गया, क्योंकि इतनी ज़्यादा र्यूमर्स फैलाई है और स्टूडेंट का टाइम बर्बाद किया है, जो कि बहुत ज़्यादा गलत बात है। ऐसा नहीं करना चाहिए। यूट्यूबर्स क्या करता है, एक दूसरे की वीडियो देखकर सिर्फ वीडियो बनाते हैं। दुनिया में दो तरह के यूट्यूबर्स होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं कि एक दूसरे की वीडियो देखी और फटाफट से वही वीडियो बना दी है, उसको वायरल कर दिया और ये कह दिया कि हाँ शायद हो सकता है। यार शायद क्या चीज़ है, क्या आप मतलब पागल हैं स्टूडेंट, आप पागल समझते हैं स्टूडेंट को, हैं? या फिर आप बस ओनली व्यूज़ लेना चाहते हैं कि आपके पास न्यूज़पेपर की कटिंग आ गई, उसको एनालिसिस नहीं करना है, अपने दिमाग से नहीं देखना है कि जो आप न्यूज़ पढ़ रहे हैं वो किस डेट की है, कम से कम इतना तो एनालाइज करके फिर वीडियो बनाएं। लेकिन अधिकतर यूट्यूबर्स ऐसे होते हैं कि एक दूसरे की वीडियो देखी और वीडियो बना दी। कुछ यूट्यूबर्स ऐसे होते हैं कटिंग देखते हैं, फिर उसकी डेट वगैरह देखते हैं, उसको एनालाइज करते हैं, तब वीडियो बनाते हैं, ताकि आपके पास बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी आए, ठीक है। तो मैंने ऐसा ही किया था, मैंने वो खबर पढ़ी थी जो कि 4 जून की थी, 4 जून की थी और 4 जून को ही 3 खबर आई थी। एक अमर उजाला में आई थी, एक आपकी हिंदुस्तान में आई थी और एक आपकी दैनिक जागरण में आई थी। अमर उजाला सिर्फ यही कह रहा था उस दिन कि एग्ज़ाम स्थगित, लेकिन दैनिक जागरण और हिंदुस्तान ये कह रहे थे कि 22 जून से ही होंगे एग्ज़ाम। और ऑफिशियल नोटिस भी उसी दिन ही आया था, रात को नहीं आया था, उसी दिन ही ऑफिशियल डेट शीट आपकी आई थी, है ना, दिन में। तो बिल्कुल भी वो तो पता ही चल रहा था कि वो मिसप्रिंट है, लेकिन यूट्यूबर्स को क्या चाहिए, सिर्फ व्यूज़ चाहिए और स्टूडेंट का टाइम बर्बाद। उनको कोई मतलब नहीं है स्टूडेंट का टाइम बर्बाद हो रहा है या नहीं हो रहा है, उनको सिर्फ अपने व्यूज़ से मतलब है, ठीक है। और जो कि इसका आज प्रमाण दिया है खुद यूनिवर्सिटी ने, ये अधिसूचना निकाल के, जो कि मैं कहूँगा इतनी ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है। और इस अब बच्चों से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि उनको जाके बोलिएगा कमेंट में कि जब कुछ ना पता हो ना तो फालतू की न्यूज़ ना बनाएं, क्योंकि अब एग्ज़ाम का टाइम काफ़ी कम है। जो आप पहले थे ना, फिर से आप के पास वही पीरियड ऑफ टाइम अब आप आपके पास बचा है। और आज भी सच बताऊं तो आज भी चैनल पे कुछ बच्चों की ये कमेंट आई हैं कि सर क्या 22 जून से आगे जाएंगे एग्ज़ाम। उस कमेंट को पढ़ के मुझे इतना बुरा लगता है कि यार ये वही बच्चे हैं जो उस चैनल से आए हैं और अभी तक गुमराह हैं। मतलब सही कहूँ तो उन यूट्यूबर्स को भगवान भी बिल्कुल भी माफ़ नहीं करेगा, क्योंकि यार इतना ज़्यादा आपने बच्चों का टाइम वेस्ट कर दिया है। आपको पता ही है बीएड का कितना कोर्स है और उसकी कितनी जो लैंग्वेज है याद करने वाली मॉडल्स की, वो कितनी ज़्यादा डिफिकल्ट है। और आप बच्चे का टाइम वेस्ट करते हैं फालतू में ये कह के कि शायद, ये शायद क्या होता है, जब आपको नहीं पता है तो आप क्यों अपना गैस करके अपने व्यूज़ बढ़ाने के चक्कर में स्टूडेंट का टाइम बर्बाद कर रहे हैं कि शायद हो सकता है डेट एक्सटेंड हो जाए। यार हद कर रखी है बिल्कुल, मतलब भी इतने बड़े चैनल होके भी बिल्कुल भी क्या ही कहें बस। चलो फटाफट से अब ये अधिसूचना की बात कर लेते हैं, जो कि नोटिस दिया है यूनिवर्सिटी ने, जो कि अब ऑफिशियल नोटिस है, ठीक है। अब, अब अगर अब भी आपको यकीन नहीं होता है तो फिर तो कुछ नहीं कर सकते, फिर कोई इलाज नहीं है आपका, ठीक है। तो चलिए फटाफट से इस नोटिस की बात कर लेते हैं। संज्ञान में आया है कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ की बीएड मुख्य परीक्षाएं 2022 के परीक्षा कार्यक्रम इत्यादि से संबंधित भ्रांतियां विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वायरल की जा रही हैं, राइट। अतः समस्त महाविद्यालय शिक्षकों एवं छात्रों को पुनः स्मरण कराना है कि बीएड मुख्य परीक्षा 2022 की परीक्षाएं दिनांक 22/6/2022 से विश्वविद्यालय द्वारा निर्गत परीक्षा कार्यक्रम पात्रांक बीएड परीक्षा उनतालीस इक्यानवे दिनांक 3/6/2022 के अनुसार ही आयोजित की जाएंगी, ठीक है। तो अब इस नोटिस में आपका साफ-साफ बता दिया है कि आपके एग्ज़ाम 22 जून से ही होंगे। अब मैं स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर इस नोटिस को लेकर वो यूट्यूबर्स वीडियो बनाते हैं और कहते हैं कि देखिए अब आपके एग्ज़ाम 22 जून से होंगे, तो आप उनको कमेंट करके कहिएगा कि आप ही वो यूट्यूबर्स हैं जो आपने अभी तक भ्रांतियां फैलाई हैं और स्टूडेंट को मिसगाइड किया है और उनका टाइम जो कि सबसे ज़्यादा मूल्यवान चीज़ होती है आज की दुनिया में समय, उसको बर्बाद किया है, है ना, अपने व्यूज़ के लिए। तो अगर वो इस नोटिस को लेकर आप वीडियो बनाएं तो उनके कमेंट में आप ज़रूर जाके बोलिएगा कि आप ही वो हैं शख्स जिसने स्टूडेंट का टाइम बर्बाद किया है। मैं नहीं चाहता हूँ अब वो इस नोटिस को लेकर, जो कि ऑफिशियल है वो काफ़ी अच्छा है और उनके मुंह पर तमाचा है, जो कि बहुत ही अच्छा काम किया है यूनिवर्सिटी ने, ठीक है। देखिए, लेकिन अब घबराने वाली बात नहीं है, आपके एग्ज़ाम बाईस से ही होंगे, जो कि अब कंफर्म हो गया है। कंफर्म तो यार पहले भी था, लेकिन आप मिसगाइड हो रहे थे और वो मिसगाइड कर रहे थे क्योंकि उनको व्यूज़ चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। कुछ यूट्यूबर्स तो ऐसे भी हैं, सही बताऊँ तो कुछ यूट्यूबर्स तो ऐसे भी हैं, वो चाहते हैं कि मैं सारी यूनिवर्सिटी को कवर कर लूँ, वो चाहते हैं कि मैं सारी यूनिवर्सिटी की न्यूज़ दे दूँ। अरे यार, तुम अवध की तरफ के यूट्यूबर्स हो, तुम अवध की यूनिवर्सिटी की खबर बिल्कुल अच्छी तरह से देते हो, तो उधर की दो ना। CCSU यूनिवर्सिटी में पढ़ने की क्या जरूरत है जब आपको CCSU यूनिवर्सिटी का सी नहीं पता, तो आप क्यों फालतू में बच्चों को गुमराह कर रहे हैं, है ना। मैं बिल्कुल भी सही बताऊँ तो मैं ओनली CCSU यूनिवर्सिटी और एमएसयू यूनिवर्सिटी और एमजी पे आरओ यूनिवर्सिटी की न्यूज़ देता हूँ। इससे बाहर की कोई भी यूनिवर्सिटी हो, कानपुर, लखनऊ, मैं उनकी न्यूज़ नहीं देता क्योंकि मुझे उनके बारे में नहीं पता, तो मैं फालतू में बच्चों को गुमराह क्यों करूँ, है ना। तो जिनकी हमारे पास जिनकी बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ हो, जिन जो यूनिवर्सिटी हमारे आसपास हैं, सिर्फ उन्हीं की न्यूज़ दें, है ना। मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा उन यूट्यूबर से, ठीक है। लेकिन नहीं मानता है कोई तो क्या ही कर सकते हैं। तो चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा अगर आपको अच्छी लगी हो। देखो, अब घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं, देखिए अगर आप मुझ पर यकीन करते हैं, अभी तक मैंने आपको सिर्फ Teacher's Solution ही एक ऐसा चैनल है जो आपको ये कह रहा था कि बेटा आपके एग्ज़ाम बाईस जून से ही होंगे, वो कटिंग मिसप्रिंट है और यूट्यूबर्स उसका यूज़ करके आपको गुमराह कर रहे हैं, मिसगाइड कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन पूरे यूट्यूब पर कोई भी छोटे से लेके बड़ा चैनल ऐसा नहीं था कि उसने ये बात अपने मुंह से ना बोली हो कि हाँ शायद आपके एग्ज़ाम स्थगित होंगे, ये न्यूज़ शायद सच भी हो सकती है। ये ये बात हर एक यूट्यूबर के मुँह से निकला है कि हाँ शायद ये कि न्यूज़पेपर की बात सच भी हो। तो इसी को लेकर बच्चे इतने ज़्यादा गुमराह हुए हैं कि यार ये यू, मतलब यूट्यूबर्स हैं तो बता रहे हैं, तो वो बच्चे यार बच्चे क्या कर, बच्चे यकीन कर लेते हैं, ठीक है ना, बच्चों की गलती नहीं है। तो चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है। और हाँ, बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी मैंने आपको बताए हैं बीएड फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के लिए, वो ही आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएंगे। इस बात को बिल्कुल ध्यान रखिएगा, वही आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएंगे। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ जितनी भी मैंने करा दी हैं अब तक, फाइनली सारा ही पूरा हो गया है, तो उनको ज़रूर देखेगा, उनको बिल्कुल भी नहीं छोड़ने छोड़नी है आपको। हंड्रेड परसेंट वही आपके एग्जाम में आपको हूबहू मिलेगी, वही क्वेश्चंस आपको आपके एग्जाम में मिलने वाले हैं, चाहे वो CCSU यूनिवर्सिटी का बच्चा हो, चाहे वो एमएसयू का बच्चा हो, ठीक है। अगर आप एमएसयू यूनिवर्सिटी के भी हैं कोई दिक्कत नहीं है, बीएड फर्स्ट ईयर के जो भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं वो आपको देखने हैं, वही आपके एग्जाम में हूबहू आएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल भी घबराने वाली बात नहीं है। अभी ग्यारह दिन बचे हैं, तो ग्यारह दिन में आप कर जाएंगे। अब देखो ग्यारह दिन फिर से बचे, देखो कितने कम दिन बच गए ना, उन यूट्यूबर्स की वजह से आपके पास सिर्फ अब ग्यारह दिन बचे हैं।
क्योंकि उन्होंने आपका टाइम वेस्ट कर दिया। लेकिन जो बच्चे मुझसे जुड़े हैं उनको पता है कि हाँ सर बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ देते हैं, ठीक है। तो चलिए घबराने वाली बात नहीं है, और अगर वो उस नोटिस को लेकर आप वीडियो बनाएं तो उनको कमेंट में जरूर बोलिएगा आप कि फालतू में टाइम वेस्ट ना करें, आपने ही हमें भटकाया था, ठीक है। तो चलिए ऑल द बेस्ट, अपना ध्यान रखेगा। देखो अपना ध्यान बिल्कुल रखना है क्योंकि अब ग्यारह दिन बचे हैं, ठीक है। गर्मी है लेकिन फिर भी आपको गर्म पानी पीना है ताकि आपकी तबीयत ठीक रहे, ठीक है, ताकि गला आपका सही रहे और तबीयत सही रहे। और अपना ध्यान रखना है, अपने घर वालों का ध्यान रखना है और स्टडी हार्ड, ठीक है। और घबराने वाली बात नहीं है क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पास हैं जो भी मैंने बताए हैं, ठीक है। बस उनको कुछ बच्चे पूछते हैं, ये भी डिस्कस कर लेते हैं। कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर आपके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्या वो ही इनफ है? हाँ बच्चा बिल्कुल वो ही इनफ है, जो मेरे बताए हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सिर्फ वो ही वो ही इनफ है। अगर आप उनको भी कर जाएंगे ना तो काफ़ी अच्छी मेरिट आपकी बन जाएगी। देखो पूरा मॉडल पूरा मॉडल अगर आप रटेंगे ना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी। पूरा मॉडल रटना इतना ज़्यादा ईजी काम नहीं है। पूरा मॉडल रटने से आप जो इम्पोर्टेंट है ना आपके एग्जाम के लिए वो भी आप मिस कर जाएंगे, वो भी आप भूल जाएंगे। तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ सिर्फ वो लर्न कर लीजिएगा, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हंड्रेड परसेंट वही आपके एग्जाम में आपके आने वाला है। तो चलिए अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। थैंक यू, नमस्ते, टाटा, धन्यवाद।